हाय दोस्तों, QuirkyByte Hindi में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे कि जैक स्नाइडर की जस्टिस लीग के एंड में superman darkseid से क्यों मिल जाता है। जस्टिस लीग ने DCEU के सबसे बड़े विलन को अपनी कहानी से भले ही हटा दिया हो, पर उस फिल्म ने हमें मिलवाया है और भी नए और बड़े विलन से, जो कि हैं वार्नर ब्रदर्स। खैर, मजाक को एक तरफ रखते हैं। Zack Snyder's justice league के रिलीज होने से ऑडियंस के लिए एक अच्छी चीज़ ये हुई है कि हमें darkseid को बड़े स्क्रीन पर देखने का मौका मिला, जिसकी ऑडियंसेस ने लगभग उम्मीद ही छोड़ दी थी। और उससे भी बेहतर बात यह है कि darkseid का जो इस फिल्म में लुक था वो काफ़ी कॉमिक बुक एक्यूरेट था। फिल्म के फ्लैशबैक और प्रेजेंट टाइम्स के सीन्स में हमें काफ़ी ही डरावनी और घातक darkseid की शक्ल देखने को मिली। darkseid की इंट्रोडक्शन फ्लैशबैक के सीन्स में होती है, जहां हम देखते हैं वो अर्थ में फर्स्ट एज के टाइम पे आया था, पर उस वक्त ओल्ड गॉड, एटलांटियंस, अमेजॉन्स और आदमियों की रेसेस ने मिलकर उसे एक शर्मनाक हार दी थी, जिसके बाद वो आज तक धरती पर दोबारा नहीं लौटा। वो धरती पर लौटा नहीं, ये एक बात है, लेकिन वो अपनी हार कभी नहीं भूला। आज के समय के darkseid को भी अगर हम देखें तो उसमें हमें ये देखने को मिलता है कि उसने अपना आर्मर आज तक फिक्स नहीं करा। वो अपना घाव आज भी लेकर जी रहा है और ये घाव उसे हमेशा अपनी शर्मनाक हार की याद दिलाता रहता है, जिसके कारण उसने 1 लाख प्लैनेट्स को अपना गुलाम बना लिया है। और इतना ही नहीं, अब वो वापस आ रहा है और भी ज़्यादा प्लैनेट्स को तबाह करने, और इतना ही नहीं, अपनी हार का बदला लेने के लिए भी। DCEU में हम काफ़ी बार अब तक नाइटमेयर फ्यूचर देख चुके हैं, जिसमें से पहले हमने देखा था batman वर्सेस superman में, जहां हम देखते हैं कि darkseid ने अर्थ को ऑलरेडी अपना गुलाम बना लिया है। और तो और superman को वापस जिंदा करने से बस कुछ पल पहले cyborg को भी फ्यूचर की एक कल्पना होती है, जिसमें वो देखता है कि नाइटमेयर फ्यूचर आखिर शुरू कैसे हुआ। और इतना ही नहीं, snyder cut के एंड में हम देखते हैं कि ब्रूस को भी नाइटमेयर फ्यूचर का एक विजन आता है। और अगर हम ध्यान से देखें तो इन सब कल्पनाओं में बस एक चीज़ कॉमन है, जो है कि अब superman बुराई की तरफ जा चुका है और batman और उसकी रेजिस्टेंस टीम को ख़त्म करने की कोशिश कर रहा है। ये अपने आप में एक काफ़ी दिलचस्प बात है कि DCEU Superman का ईविल वर्जन लाने की कोशिश कर रहा है। इसी के साथ जैक स्नाइडर की इनजस्टिस गॉड्स अमंग अस वाली स्टोरी लाइन से ऑडियंसेस को मिलवाने की कोशिश भी काबिल तारीफ है। लेकिन अगर हम कॉमिक्स की बात कर रहे हैं तो ये बताना भी ज़रूरी हो जाता है कि एनिमेटेड यूनिवर्स में batman darkseid का गुलाम बन जाता है।
इसी के साथ दिल दहला देने वाली बात तो ये है दोस्तों कि darkseid ने अपना शैतानी दिमाग लगाकर लाखों प्लैनेट्स को अपना गुलाम तो बना ही लिया था, लेकिन अगर उस शैतानी दिमाग के साथ एक मेंटली कंट्रोल्ड ईविल batman का दिमाग भी मिल गया तो उनकी शक्ति लगभग बेजोड़ हो जाएगी, जिसका सामना शायद पूरी जस्टिस लीग भी मिलकर ना कर पाए। पर फिर भी वो इतनी खौफनाक चीज़ नहीं होगी जितनी वो स्टोरी लाइन होगी जिसमें superman darkseid का गुलाम हो जाएगा। ऐसा क्यों? क्योंकि batman एक आम इंसान है जिसकी शक्ति है उसका तेज दिमाग और उसकी will power, पर superman वो अपने आप में ही भगवान का दर्जा लिया हुआ एक आदमी है। उसे batman की तरह कोई षड्यंत्र रचने की ज़रूरत नहीं है, वो सीधे अपना काम करेगा। इसलिए superman के darkseid के साथ मिल जाने का डरावना मंजर batman और पूरे DCEU के लिए एक बहुत ही खौफनाक बात है। पर इसी के साथ ये सवाल भी उठता है कि superman अगर बुराई की तरफ जाएगा तो वो जाएगा क्यों? पर अगर आपने हमारी पुरानी फिल्म्स ध्यान से देखी हो तो आप देखेंगे कि इसका जवाब भी हमें batman वर्सेस superman और snyder cut दोनों में मिल चुका है। चाहे वो flash का पास्ट में आकर batman को कहना हो कि लोएस ही जड़ है, या फिर Zack Snyder's Justice League के एंड में मार्शियन मैनहंटर का ब्रूस वेन को कहना हो कि लोएस पूरे ब्रह्मांड को जोड़ने या तोड़ने की कड़ी है। cyborg की नाइटमेयर टाइमलाइन में हमने देखा कि superman एक तहस नहस हुए बैटकेव के सामने एक लाश को पकड़कर रो रहा है, और हमें इस बात की कंफर्मेशन भी मिल गई है कि जस्टिस लीग 2 के एंड में darkseid लोएस को मार देगा, और वही बात कंफर्म करती है फिल्म के लीक हुए स्टोरी बोर्ड्स। होने को वो superman की माँ यानी मार्था भी हो सकती है जिसे darkseid ने एंड में मारा हो, पर क्योंकि हमें पता है कि लोएस ही वो कड़ी है, ये बात साफ हो जाती है कि darkseid लोएस को अपनी ओमेगा बीम से मार देगा। पर इससे superman ईवल क्यों होगा? इसके पीछे की कहानी ये है कि batman लोएस को बैटकेव में ये कहकर छुपाएगा कि उसकी लोकेशन किसी को नहीं पता, पर वो darkseid से उससे नहीं बचा पाएगा, और इसी तरह एल्फ्रेड और लोएस दोनों की जानें चली जाएंगी और superman उनकी मौत का जिम्मेदार ठहराते हुए batman के अगेंस्ट हो जाएगा। क्योंकि darkseid के पास एंटी लाइफ इक्वेशन भी होगी, वो superman को अपना गुलाम बना लेगा। जिन लोगों को नहीं पता कि एंटी लाइफ इक्वेशन क्या है, वो एक्चुअली darkseid का ब्रह्मास्त्र है, जो अगर उसके पास हो तो वो पूरे ब्रह्मांड को अपनी इच्छा अनुसार अपने आगे झुका सकता है। और इतना ही नहीं, उसके साथ उसको रियलिटी ऑल्टरिंग पावर्स भी मिल जाती हैं। तो अगर superman एंटी लाइफ इक्वेशन की चपेट में आ जाएगा तो सच बताया जाए तो बस धरती ही नहीं, पूरी सृष्टि भी खत्म हो सकती है। एंड अगर WB snyderverse को वापस ले आता है तो ये टाइमलाइन देखना बहुत ही रोमांचक होगा। पर जैसे हालात चल रहे हैं, हमें लगता है कि ये टाइमलाइन को देखना करोड़ों फैंस का एक सपना ही रह जाएगा। लेकिन इस वक्त मेरी एडवाइस आप लोगों से यही रहेगी कि snyderverse को वापस लाने के इस मूवमेंट में ज़रूर अपना योगदान दें और ट्वीट करें #RestoreTheSnyderverse। क्या पता जैसे Zack Snyder's justice league हमें देखने को मिल गई, ये भी मिल जाए। तब तक ऐसे ही एक्सक्लूसिव कंटेंट को देखने के लिए हमें फेसबुक पर फॉलो करें और सब्सक्राइब करें यूट्यूब पर QuirkyByte Hindi को। आपसे जल्द ही मिलेंगे और कोई नई दिलचस्प कहानी लेकर। तब तक के लिए गुड बाय।